मुंबई में कुरोना के मामले बढ़ रहे हैं लेकिन पश्चिम में माटूंगा से कांधी वली और चेम्बूर से घाट कोपर के छेत्र में कुरोना के मामले बहुत ही तेजी से बढ़ रहे हैं वक्त छेत्र में मास 30 दिन में केसेस डबल हो रहे हैं मुंबई में 10 फर्वरी से ही कुरोना की दुसरी लहर उठी है मामले इतने तेजी से बढ़ रहे हैं कि अब वे रेम डी सिवीर जैसी दवाईयों की किल्लत बढ़ गई है मनपास वास्त विभाग वो एक्सपर्स की माने तो लोगों को समझाने के बाद भी कोविड नियमों का नजर अंदाज करना भीर भाड वाली जगा उपनना जाना मास न पहनने के कारण आज यह परिस्तिती निर्माण हुई है तीस दिन के भीतर किसी भी वाड में मामले डबल होना चिंता जनक है यदि अब भी नहीं समले तो आगे हालात और भी खराब हो सकते हैं दस फरवरी को मुंबई का डबलिंग रेट 555 दिन था लेकिन देखते ही देखते केसिस इतने बढ़ गए कि अब डबलिंग रेट 34 दिन पर आ गया है अब मुंबई करों को यह समझने की जरूरत है कि हम पर कितना बड़ा संकट है मरीजों की संख्या डबल होने के मामले में इस समय गोरे गाउं सब से टौक पर है महत 26 दिन में मरीजों की संख्या डबल हो रही है इसके बाद बांदरा और चेंबूर पस्चिम में 29 दिन में माटूंगा खार अंधेरी पुरो कांदीवली में 30 दिन में अंधेरी पस्चिम मलाड में 31 दिन में कोरोना के मामले दुगनी तेजी से पढ़ रहे हैं जबकि घाट कोपर का डबलिंग रेट 32 दिन है DRV News के लिए राहूल पांडे की रिपोर्ट